स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चेनल में और दोस्तों एकों नई जानकारी लेकर आज हम फिर हाजिर हैं दोस्तों आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कि अगर आपको भी सीने में जलन होती है तो इसको किस किस प्रकार से आप दूर कर सकते हैं ऐसे क्या-क्या घरेलू उप्योगी नुस्खे हो सकते हैं और उपाई हो सकते हैं जिसके जर्ये आप सीने की जलन से छुटकारा पा सकते हैं तो इनी सब चीजों का समाधान लेकर आज की इस वीडियो में हम आये हैं आप से गुजारिश है कि वीडियो को पूरा जरूर देगें तब ही जाके आपको समझ में आएगा कि आपको ऐसी कौन सी चीजों का सेवन करना है जिससे आपकी सीने की जलन दूर हो सकती है देखे दोस्तो कई बार ज़्यादा मसालेदार और तलाबुना खाना खाने से सीने में जलन की समस्या बन जाती है सीने में जलन जब होती है तब सीने के नीचे हिस्से में जलन महसूस होती है और पेट में दर्द, गेज बनना, सुजन होना, गले में खटी डकार आना और उल्टी आने की समस्या भी होने लगती है दोस्तों अगर आप घर का खाना नहीं खाते हैं और बजार में मिरने वाला फास्ट फूड जैसे की पिज़ा, बर्गर, समोसा, नूडल्स जैसी चटपटी चीजों के अगर आप लोग शोकीन हैं तो चलिए दोस्तों अब आपका ज्यादा समय लेते हुए ना लेते हुए अब बताते हैं कि एसे कौन-कौन सी चीजे हैं जिनका आप सेवन करने के बाद इस समस्या से चुटकारा पा सकते हैं और ऐसे कौनकों से food या फिर fruit होते हैं जिनको आप खा सकते हैं देखे दोस्तो ऐसे में सबसे पहले नमबर पर आता है संत्रा जी आँ दोस्तो यह citrus फले जो स्वाज में खटा मीटा होता है संत्रा खाने से सीने की जलन से काफी हद तक आपको आराम मिल सकता है अगले नमबर पर आता है बनाना याने की केला केला खाने से भी जलन से तुरंत आराम मिलता है इसके लावा केला खाकर आप कब्ज को भी दूर कर सकते हैं अगले नमबर पर आता है दूद और शहद दूद एवं शहद आपको सीने की जलन से तुरंत आरम दिलाते हैं एक गिलास दूद में एक चमल शहद मिलाकर अगर आप लोग पीते हैं तो सीने की जलन आपकी निश्चिती कम होती है अगले नमबर पर एसे में बेनिफिट्स जो देता है वो होता है ऐलोवेरा जूस इसलिए एलोवेरा जूस से पीने से हार्ड बन से चुटकारा आपको मिल सकता है अगले नमबर पर आता है एपल यानिकी सेमफल दोस्तो सेब में फेनोलिक, फाइटो केबिकल्स जैसे की क्यूर सेटिन और कार्बो हैडरेट्स पाए जाते हैं जो सीने की जलन को कम करता है अगले नमबर पर आता है समुद्री भोजन यानिकी सीफूड देखे दोस्तो सीफूड खाने से भी सीने की जलन दूर होती है विशेश करके सीफूड में मचली खाने से गेस्ट्रिक एसिट कम बनता है क्योंकि मचली में टेओरीन होता है जो गेश्टरिक एसिट को बनने से रोकता है अगले नमबर पर ऐसे में आता है पपीता दोस्तों पपीते में पेपे नाम का एक इंजयायम पाये जाता है जो पाचन क्रिया को दुरूस्त बनाता है पपीते को रोजाना खाने के बाद जरूर खाना चाहिए ये चाती की जलन से आपको छुटकारा दिलाता है और अगले नमबर पर आता है कर्ड याने की धई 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 खाने से भी सीने की जलन दूर होती है साथी पाचेन क्रिया भी बहतर बनती है दई को आप ऐसे भी खा सकते हैं लेकिन अगर आपको इसका स्वात पसंद नहीं है तो आप इसकी लसी या चाज बना कर भी पी सकते हैं अगले नमबर पर आती है मुलेटी मुलेटी में फाइबर होता है जो सीने की जलन को दूर करने के लिए एक नेचरल दवा के रूप में कारी करता है ये कोलेश्टोयल को सोकता है और गेस्टिक एसेट के निर्माण को रोकता है और दोस्तो अगली चीज आती है निबू याने की लेमन निबू में ऐसेट होता है जो सीने की जलन से आपको रहात दिलाता है निबू पाचन क्रिया को भी सही रखता है इसलिए रोजाना निबू पानी पीने से भी आपके पेट में कभी गैस नहीं बनेगी तो दोस्तो ये थी सीने की जलन से चुटकारा पाने के लिए हमें किन-किन चीजों का सेवन करना चाहिए जिसकी मदस से हम सीने की जलन से छुटकारा पास सकते हैं उसके बारे में इंफोर्मेशन उमिद करता हूँ आपको मेरी यह जानकारी पसंद आई होगी अगर मेरी यह वीडियो और जानकारी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जोड़ दमाएं वीडियो देखने के लिए अपना किमती समय देने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद